सो हेलो कोनिचिवा मिनासान, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और आप सब अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। आई होप आप लोग का जो पेपर था Jlpt N5 का अच्छे से गया होगा। आई विश कि अच्छा आप लोगों का रिजल्ट आए। एंड बहुत सारे मैंने एक चीज़ नोटिस किया है, कमेंट में ये चीज़ पूछी जा रही है कि मैम कौन सा बुक से हम पढ़े जिससे हमें आसानी से सीखने में, समझने में, मतलब आसान भाषा में यानी आसानी तरीके से हम सीख पाएँ। तो मैं आज आप लोगों को कुछ अपनी जो एक्सपीरियंस है मैं वो शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ कि मैंने कौन-कौन से बुक से पढ़े थे। तो चलिए देर ना करते हुए, मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ इस चीज़ को शेयर करने के लिए कि जब अपनी जर्नी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि मैंने कब पढ़ना स्टार्ट किया, कैसे पढ़ना स्टार्ट किया, कहाँ से पढ़ा, कौन से बुक से पढ़ा, वो सारी चीज़ें शेयर करने के लिए आप लोगों के साथ मैं, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए, क्योंकि हम सब स्टूडेंट हैं एंड कहीं ना कहीं हम सब एक दूसरे से हम लोग का क्या है कि कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है, हम लोग सीखते हैं डे बाय डे कुछ ना कुछ। तो उस चीज़ से क्या होगा कि आप लोग को भी आसानी होगी, या फिर कुछ चीज़ें आप सब मुझे सजेशन देना चाहो कमेंट में दे सकते हो कि मैम इस तरीके से नहीं, इस तरीके से आप नोट बना सकते हो। तो मैं हो सकता है आगे जो पढ़ूंगी या जो चीज़ें मैं लर्न करूँगी उसको उस तरीके से नोट बनाने की कोशिश करूँगी। तो चलिए देर ना करते हुए देखते हैं कि मैंने कौन-कौन से बुक से पढ़े हैं, कौन-कौन से नोट बनाए थे, कैसे बनाए थे, मैंने टाइम मैनेजमेंट कैसे किया था, किस तरीके से मैं उन सारी चीज़ों को मैनेज कर रही थी। आई होप आप सबको पसंद आएगा। चलिए देर ना करते हुए ये सारी बुक्स आप सब देख रहे हो, ये आप सब सोच रहे होंगे कि इतने सारे बुक्स, तो हाँ जी, क्यों? क्योंकि मैं सही बताऊं कि जब हमने कोर्स स्टार्ट किया था तब हमें कोई ये बताने वाला नहीं था कि कौन से बुक से आपको पढ़ना है, किस तरीके से आप पढ़ सकते हो। सिर्फ मैंने जब कोर्स ज्वाइन किया था ट्वेंटी डेज़ का आई थिंक वो कोर्स था शायद, हाँ ट्वेंटी डेज़ का था, जिसमें मुझे सही बताऊँ सारे सर से ऊपर जा रहे थे, कुछ यहाँ तक कि स्क्रिप्ट लिखने भी नहीं आया था। बट ये था कि अंदर से जिज्ञासा था कि नहीं नहीं मुझे सीखना है, मुझे इसको कंटिन्यू करना है। सो मैं सर्च करने लगी यूट्यूब पे, गूगल पे कि कैसे पढ़ सकते हैं। बट वो कहते हैं ना कि एक चीज़ आप सबको पता है कि एक रास्ता आपको पता होता है कि इस रास्ते से आपको जाना है तो बहुत इजी तरीके से आप चले जाते हो। दूसरा होता है कि गूगल के तरीके से, कहने का मतलब कि मैप से जाते हो तो जैसे जैसे वो बताएगा आपको जाना पड़ेगा, आपको कोई शॉर्टकट रास्ता नहीं पता है, वो जैसे बताएगा आपको नहीं पता कि आगे खड्डा है, आगे क्या है, हम जाते हैं आंख बंद करके। और एक क्या होता है कि कोई जान रहा है, कोई गाइड करने वाला है तो वो बताता है तो आपके लिए भी रास्ता आसान हो जाता है। वही चीज़ मेरे साथ थी, तो कोई बताने वाला था नहीं। सो मैंने जैसे जैसे देखा कहीं कहीं से ऑनलाइन वगैरह की ऐसे ले सकते हैं, इस बुक से पढ़ सकते हैं, तो मैं वो सारी बुक्स पढ़ना स्टार्ट किया। फिर फर्स्ट बुक्स मैंने ये लिया था nihongo का, जिसमें सिर्फ वोकैब वगैरह है, थोड़ी छोटे छोटे सेंटेंस वगैरह था, ज़्यादा कुछ था नहीं, ठीक है। देन मैंने लिया था ये मारुगोतो, ये पढ़ा था मारुगोतो ए वन का, इसमें भी बस वही वोकैब वगैरह है, दूसरा कुछ है नहीं, ये भी किसी काम का नहीं। फिर मैंने मारुगोतो ए टू लिया था, इसको पढ़ा था, इसमें थोड़ी बहुत सेंटेंस है जो इंग्लिश हिंदी इंग्लिश में भी है, ट्रांसलेट करके देते हैं, एंड कन्वर्सेशन टाइप का इसमें है, बाकी कुछ सीखने लायक कहूँ तो नहीं था, मेरा टाइम वेस्ट ही था। बी वन पढ़ा, मारुगोतो का ही बी वन पढ़ा, वो भी मतलब ठीक है, जानकारी कहीं नहीं। फिर मुझे आ, मैं ऐसे ही यूट्यूब देख रही थी तो फिर मुझे वहाँ से हुआ था कि आ, कोई पता नहीं फॉरेन फॉरेनर ही था जिसने वो गेंकी का गेंकी का जो बुक्स आता है ना Japanese का, उसका वो बता रहा था। फिर मैंने गेंकी का बुक्स लिया, आप सब देख सकते हो। तो इसमें क्या है कि बस जितनी Japanese नहीं है इतनी इंग्लिश भरी पड़ी है इसमें, तो एक तरह से ये समझ जाओ कि आपकी इंग्लिश अच्छी हो जाएगी। पर Japanese सीखने के लिए मुझे नहीं लगता कि ये, मुझे तो नहीं जमाए, कहने का मतलब मुझे नहीं अच्छा लगा, क्योंकि ठीक है समझ सकते हो, एक तरह से समझ जाओ ना कि जैसे ट्रांसले ट्रांसलेशन होता है उस तरीके से ये था। जैसे कोई इंग्लिश सीख रहा है एंड हिंदी में पहले माइंड में ट्रांसलेट करता है, देन उसी टाइप का ये बुक्स मुझे लगा कि आप सीखना आपको Japanese है बट एक तरीके से आप ये पढ़ोगे तो आप इंग्लिश सीखोगे। फिर इसमें गेंकी का वो वोकैब वगैरह है, वो ग्रामर का था, ये वोकैब का था, गेंकी का है, जिसमें कांजी है। आप सबको पता है जो लोगों ने पेपर दिया है उन लोगों ने कि जो गेंकी का जो कांजी जो है Japanese में वो है लगभग तीन साढ़े तीन सौ कांजी है एन फाइव में, है ना। तो इसमें वो सारी कांजी आप लर्न कर सकते हो, आई थिंक ये सारी कांजी वगैरह है, वोकैब वगैरह है, वो सारी चीज़ें आप इसमें लर्न कर सकते हो। फिर उसके बाद जब मैं ये देख ही रही थी तो जो टीचर्स मुझे पढ़ाई थी जहाँ पे, वहाँ पे हम लोगों ने कोर्स उनका ज्वाइन किया था, उनका कहीं से मुझे कांटेक्ट नंबर मिला एंड उनसे जब हम लोगों ने बात करा, उनसे जब हेल्प लिया, तब उन्होंने सजेस्ट किया था कि आप मीना नो nihongo का बुक्स पढ़ो। तो उन्होंने ही हमें बताया था कि आपको जब प्रिपरेशन करना है, क्योंकि मैं सेल्फ study कर रही थी, मुझे समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि जो टीचर हमें पढ़ाई थी वो टीचर जब वो कोर्स कंप्लीट करके वो चली गई थी Japan कि Japan आई थिंक कुछ उनको स्कॉलरशिप वगैरह मिला था, वो डेंटिस्ट थी या कोई डॉक्टर किस फील्ड में थी आई don't know, but वो Japan चली गई थी। हमारा कोई कांटेक्ट नहीं था उनसे, बट ये था कि कहीं ना कहीं जिज्ञासा था कि हमें पढ़ना है। बट लगभग सिक्स मंथ बाद ये सारी बुक्स जो मैं <laughs> लर्न बताया आपको, लर्न कर रही थी, सीख रही थी, मैंने एन फाइव का पेपर नहीं दिया था।
ये सारी बुक्स मैं पढ़ रही थी। फिर उन्हों उनसे जब हमारी बात हुई तो उन्होंने ये वाली बुक्स हमें सजेस्ट किया मीनानो nihongo का। तो मीना nihongo का जब मैंने बुक्स पढ़ना स्टार्ट किया, इसमें एक बेस्ट पार्ट इसका मुझे ये लगा कि इसमें आप बहुत सारा क्या है कि सेंटेंस का ना प्रैक्टिस कर सकते हो। जैसे मैंने आप लोगों को चैप्टर वाइज पढ़ाया है, इसमें कन्वर्सेशन है, इसमें क्या है कि रेंसू है, यानी प्रैक्टिस के लिए भी बहुत है कि आप एक ही ग्रामर को दो तीन बार लिखोगे, सेंटेंस बनाओगे तो ऑलरेडी आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। सो ये बुक्स मुझे बेस्ट लगा सीखने के लिए, तो मैंने इससे सीखा। एंड मीनानो nihongo का इसमें क्या है, ये ये बुक ऐप का है, पता है आप लोगों को, जो लोग मीनानो nihongo से लर्न कर रहे होंगे उनको। तो इससे मैंने सीखा। फिर मैंने नोट बनाना स्टार्ट किया। पहले तो मैं ऐसे सीख रही थी, नोट वगैरह कुछ नहीं बना रही थी। जितने बुक्स मैंने आपको दिखाए, मारुगोतो का, गेंकी का, कोई नोट नहीं बनाए थे। बट जब मैंने मीनानो nihongo का बुक से पढ़ना स्टार्ट करा, तब मैंने नोट्स बनाना स्टार्ट किया। तो मैं आप लोग को दिखाती हूँ कि मैंने नोट्स कैसे बनाए थे, क्या-क्या चीज़ें मैंने उसमें लिखी थी, कैसे लर्न किया था, क्या मैंने J L P T N five का पेपर दिया या फिर मैंने direct J L P T N four दिया। उसके लिए आपको देखना है लास्ट तक, क्योंकि लास्ट तक आप लोगों के लिए ना एक तरह से समझ जाइए सरप्राइज भी है, इंस्पिरेशन भी है कि मैं कर सकती हूँ तो आप लोग भी कर सकते हो। क्योंकि मैं घर परिवार को संभाल कर, दो बच्चों को संभाल कर सेल्फ study किया है। मेरे पास कोई बताने वाला गाइड नहीं था कि आप इससे पढ़ो, ऐसे पढ़ो, इस तरीके से इजी में समझ पाओगे। क्योंकि उस टाइम पे जब मैं पढ़ रही थी, इतना मैं यूट्यूब पे भी सर्च कर रही थी, उतनी चीज़ें एक्सप्लोर नहीं थी, इतनी चीज़ें थी नहीं। अब धीरे धीरे यूट्यूब पे भी चीज़ें अवेलेबल है, बट आप लोगों के पास तो मैं हूँ, तो चिंता करने की क्या बात है। तो चलिए अब मैं आप लोगों को अपना नोट दिखाती हूँ कि मैंने नोट कैसे बनाया था। देखिए ये मैंने लिखा था कांजी वन नंबर से लेकर के ऐसे इस तरीके से मैंने कांजी लिखना स्टार्ट किया था।
ठीक है? उस
टाइप में सारी चीज़ें मैं कांजी लिख रही थी, दिख रहा है ना। ऐसे मैंने डायरी बनाए थे और पर डे मैं फाइव कांजी, फाइव या सिक्स है ना, एक पेज में आप देख सकते हो, एक पेज में जितने कांजी आ रहे थे मैं वन डे ऐसे करके लर्न करती थी, इसको याद करती थी, मेमोराइज करने की कोशिश करती थी। वो सारी चीज़ें मैंने किया है। हर दिन इतने पाँच या छः कांजी मैं सीखती थी, क्योंकि एक दिन में आप इतने सारे नहीं सीख सकते। तो आप छोटा-छोटा गोल बनाओ, गोल को अचीव करने की कोशिश करो, वो सारी चीज़ें मैंने किया है।
हाँ,
देखिए अब इसमें मैं आपको दिखाती हूँ, टोटल मैंने लगभग 303 कांजी लिखे थे। टोटल मैंने इसमें आप सब देख सकते हो 303 कांजी मैंने लिखे हैं एन फाइव में। पर डे मैं पाँच से छः कांजी को लर्न करती थी, पर डे पाँच से छः कांजी लिखती थी, डेली लिखती थी, डेली उसको लर्न करती थी, डेली मेमोराइज करती थी, वो सारे तरीके से मैंने इसको लिखा है। ठीक है, तो ये एन फाइव का है कांजी सब। मैंने ये कांजी लिख लिए, ये कांजी मैंने ख़त्म कर दिया, मुझे लगा कि तीन सौ कांजी ख़त्म हो चुके। फिर मैंने लर्न करने के लिए कि मैं ज़रा देखूं कि मुझे कौन-कौन से कांजी याद है, कौन-कौन से याद नहीं है, तो इसके लिए मैंने क्या किया था, फिर से मैंने एक नोट लिया एंड उस नोट में जो जो कांजी मैं लिख पाती थी, क्योंकि कांजी देखिए लिखना आ, सारे जो इसका स्ट्रोक है कांजी का उसको लर्न करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कौन कौन से कांजी मुझे याद था, कौन कौन से कांजी, वो सारे कांजी मैंने इसमें लिखा विदाउट इंग्लिश का। फाइव वाला जो ग्रामर का जो मैंने बनाया था मिना nihongo का, वो पता नहीं कहीं रखा गया है, मिल नहीं रहा है। सो ये वाला मेरे पास पड़ा है एन फोर का, ये आप सब देख सकते हो ये एन फोर का ही है। ये ये इस तरीके से मैं सारे जो नोट्स है इस तरीके से ना वर्ब ना एडजेक्टिव एडजेक्टिव ये सारी चीज़ें ग्रामर पॉइंट लिखती थी कि किस तरीके से इसका जो फॉर्मूला है वो लगेगा सेंटेंस में, आप सबको पता है। एंड फिर उसको लिखती थी, प्रैक्टिस करती थी। अब हम एन फोर का स्टार्ट करेंगे तब हमें पता चलेगा कि कैसे लिखते हैं। तो आप सब भी तैयार हो जाएं। देखिए ये सारे मैंने नोट्स बनाए थे, ये जो नोट्स दिख रहे हैं ये ग्रामर के नोट्स है सब। इसमें अलग अलग हाईलाइटर टाइप में ताकि पता चल जाए कि कौन ग्रामर पॉइंट है। यहाँ पे इंग्लिश का भी लिखा हुआ है कि कहाँ पे यूज करना है, क्या यूज करना है, ताकि इजी रहे। इस तरीके से मैंने नोट्स बनाए थे। बहुत सही बताऊँ, ठीक है, आपका डेडिकेशन होना चाहिए, आपको कुछ करने की, कर दिखाने की कह सकते हो, क्योंकि आप जहाँ चाह वहाँ राह, वही बात है। तो ये सारी चीज़ें मैंने ग्रामर ये सारा लिखा था। तो ये सारे मैंने नोट आप लोगों के साथ शेयर किया कि मैंने ये नोट बनाए थे, ऐसे बनाया था, शायद आप लोगों को कुछ हेल्प मिले कि मैंने कैसे जर्नी स्टार्ट किया। ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी। एंड कल से स्टार्ट करने वाले हैं Jlpt N four का vocab grammar N four series start करने वाली हूँ। तो आप सब फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दे, अगर सीखना चाहते हैं Japanese तो बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए और आप कोई भी वीडियो मिस ना कर पाए मैं अपलोड करूँ तो। तो ये था मेरी जर्नी। I hope आप लोग को अच्छा लगा होगा। मैं कहती हूँ कि अगर मैं कर सकती हूँ दो बच्चों को संभाल करके, फैमिली को संभाल करके, तो आप सब भी कर सकते हो। तो क्यों करें कल से स्टार्ट। और दूसरा मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये है कि आ, मैं मैसेज में देखती हूँ कि मुझे पढ़ना है, मुझे सीखना है, ये सारी चीज़ें। अगर आप सबको कोई भी मैसेज देना है तो आप सब या तो मुझे ईमेल कर दें, मेरा ईमेल आईडी है Karuna Singh one zero eight at the rate Gmail dot com, ठीक है। आप सब मुझे किसी और प्लेटफॉर्म पे फॉलो करना चाहते हैं, लाइक मेरे इंस्टाग्राम पे, तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, मैं मेंशन कर दूंगी, करुणा सिंह वन जीरो एट। वहाँ पे भी आप सब इनबॉक्स में मैसेज कर देना कि मुझे सीखना है Japanese, तो मैं वहाँ पे आप लोगों को रिप्लाई इजीली कर दूंगी। बहुत से लोगों का ये होता है कि मैं ईमेल करती हूँ या नहीं कर पाते हैं, व्हाट्सएप नंबर मांगते हैं, तो आप एक काम कीजिए, आप लोग व्हाट्सएप नंबर मत मांगिए, मैं आप मैं आप लोगों को इंस्टाग्राम आईडी बता रही हूँ, वहाँ पे आप लोग इनबॉक्स में जो भी मैसेज हो आप सब छोड़ सकते हैं, मैं पढ़ूंगी फिर उसका आप लोगों को रिप्लाई दे दूंगी। इंस्टाग्राम आईडी है करुणा सिंह वन जीरो एट, मैं मेंशन कर दूंगी, आप आप सब देख लेना, ठीक है। कोई भी आ, सजेशन देना है, कोई भी डाउट क्लियर करने के लिए आप सब वहाँ मुझे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। मैं उसका रिप्लाई वहाँ पे आप लोग को दे दूँगी। दूसरा चीज़ कि जो लोग भी ये कह रहे हैं कि मुझे कोर्स ज्वाइन करना है, तो मैं Jlpt N5 का ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट करने वाली हूँ जूम वगैरह पे। अगर आप सब ज्वाइन करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे मैसेज करें इनबॉक्स में, या फिर या फिर आप लोग मेल भी कर सकते हो, क्योंकि मैं ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट करने वाली हूँ। वो कोर्स फ्री नहीं होगा, वो कोर्स पेड कोर्स होगा। अगर आप सब पेड कोर्स के लिए इंटरेस्टेड हैं तो वहाँ पे कमेंट करें। मैं Jlpt N5 का कोर्स स्टार्ट कर रही हूँ, पेड कोर्स ऑनलाइन। मैं Jlpt N4 का सीरीज शुरू कर रही हूँ, तो आप सब जुड़ जाएं। देर किस बात की है, आपके अपने चैनल हिंदी से Japanese सीखे में। मैं आप लोगों के लिए ही यहाँ पे चैनल बनाई थी ताकि जो स्ट्रगल मैंने किया Japanese सीखने में वो आप लोगों को ना करना पड़े। क्योंकि मैं प्रोफेशनल टीचर नहीं हूँ, मैंने जो अपनी जर्नी से सीखा है, मैंने जो चीज़ें सीखी हैं, वही चीज़ आप लोगों को सिखाने की कोशिश करती हूँ। सो I hope आप लोगों को पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा होगा। I hope मेरा टीचिंग वे आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर करना ना भूलें। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरा टीचिंग वे आप लोगों को कैसा लगता है, ठीक है। Don't forget to subscribe our channel Hindi से Japanese सीखें। मिलते हैं कल के वीडियो में। जा माता आस्ता, जा माता ने।